इस वक्त देश में हनुमान चालीसा बनाम आजान देखने को मिल रहा है। ये विवाद अब सिर्फ महाराष्ट्र तक ही सीमित नहीं रहा, बल्कि अब महाराष्ट्र से शुरू हुई Loudspeaker की सियासत पूरे देश तक पहुंच गई है। जी हां, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, मैं कीर्ति और आप देख रहे हैं jansandesh Times. महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के चीफ राज ठाकरे के एक बयान से शुरू हुआ Loudspeaker विवाद उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश तक पहुंच गया है। आपको बता दें कि वाराणसी में जहां हनुमान चालीसा का Loudspeaker पर पाठ किया गया, तो वहीं अलीगढ़ में चौराहों पर हनुमान चालीसा का पाठ कराने की इजाजत मांगी गई। Azan के खिलाफ शुरू हुआ यह अभियान अब जोर पकड़ रहा है। कहा जा रहा है कि Azan नहीं रुकेगी तो हनुमान चालीसा की गूंज शहर के हर चौराहे पर होगी। मतलब हम यूं कहें तो मजहब को लेकर अब सियासत शुरू हो चुकी है। कोई Azan के सपोर्ट में बोल रहा है तो कोई Azan के खिलाफ बोल रहा है। वहीं इस बीच मध्य प्रदेश के बीजेपी विधायक रामेश्वर शर्मा ने कहा कि Loudspeaker पर Azan पढ़ने से खुदा नहीं मिलेगा। बीजेपी विधायक आगे कहते हैं, Loudspeaker के लिए कोर्ट की गाइडलाइन को मानना होगा, Azan के लिए भी इसका पालन करना होना चाहिए, नहीं तो महाराष्ट्र हो, यूपी हो, मध्य प्रदेश हो, सभी जगह Loudspeaker पर HanumanChalisha का पाठ किया जाएगा। इतना ही नहीं, बीजेपी सहित कई दलों के नेताओं के द्वारा ये मांग की जा रही है कि Loudspeaker वाली Azan पर रोक लगनी चाहिए, क्योंकि इससे लोगों को परेशानी होती है। Azan को लेकर हो रही सियासत के बीच बिहार में भी जुबानी तकरार जारी है। अब यहां ये समझ नहीं आ रहा कि अगर Loudspeaker पर Azan पढ़ने से खुदा नहीं मिलता तो क्या Loudspeaker पर HanumanChalisha पढ़ने से भगवान मिल जाएंगे? पहले भी Azan पढ़ी जाती थी, लेकिन तब तो इस पर किसी को कोई आपत्ति नहीं थी। फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि सभी को इससे परेशानी हो गई? अरे राजनीति के पुजारियों, अपनी इस सियासत में कम से कम धर्म को तो बख्श देते। अपनी इस लड़ाई में भगवान को क्यों ला रहे हैं, ये समझ नहीं आता। अपनी राजनीति चमकाने के लिए, अपने राजनीति के लिए किस कदर लोग अब नीचे गिरते जा रहे हैं और किस तरह से देश को बांटने की कोशिश की जा रही है, ये इसके जरिए आप समझ सकते हैं। सिर्फ एक वोट बैंक को हासिल करने के लिए ये तमाम जो हटकंडे हैं वो अपनाए जा रहे हैं कि अगर तुम हनुमान चालीसा हम पढ़ेंगे Loudspeaker पर, अगर तुम Azan Loudspeaker पर बजाओगे तो। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आता कि ये धर्म के ठेकेदार क्यों चुनावों से पहले इस तरह से एकाएक उठ जाते हैं। जैसे बारिशों में मेढक निकलकर सामने आते हैं, वैसे ये भी चले आते हैं धर्म के ठेकेदार बनके कि अगर वो ऐसा कर रहे हैं तो हम भी वैसा करेंगे। इस पर संविधान हमारा क्या कहता है, कोर्ट हमारा क्या कहता है, उसका फैसला जरूरी है, क्योंकि मुझे पता है राजनीतिक लोग इस पर कुछ भी नहीं बोलेंगे, इस पर मौन धरे रहेंगे और इस तरह से तमाशा देखते रहेंगे। चाहे आग लग जाए, चाहे दंगे हो जाए, चाहे जितने घर इसमें जल जाए, लेकिन सियासत नहीं रुकेगी। फिलहाल के लिए बस इतना ही, फिर हाजिर होंगे। इस पर आपकी क्या राय है इस पूरे पैकेज पर कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या विचारधारा है, आपको क्या लगता है Loudspeaker पर Azan होना सही है? Loudspeaker पर अगर Azan हो रही है तो Loudspeaker के एवज में एक और Loudspeaker बजना क्या सही है? आप क्या राय रखते हैं बताइएगा जरूर कमेंट के जरिए, ताकि आपकी आवाज हम और लोगों तक पहुंचा सके। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा इस खबर को शेयर करिएगा। नमस्कार।